Hello everyone, Divyansh here from Resonance. और हमारा चैप्टर चल रहा था class 9 का IMPROVEMENT IN FOOD RESOURCES। दो लेक्चर्स हमने खत्म कर लिए थे। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस करा था कि जो जेनेटिक मैनिपुलेशन है वो क्या होता है, हम जीन्स में कैसे मॉडिफिकेशन कर सकते हैं ताकि हमें इंप्रूव्ड वैरायटी की क्रॉप मिले। नाउ इन दिस लेक्चर अब हमें जो सेकंड टॉपिक था that is crop production management वो पढ़ना था। भाई तीन हम चीजें देख रहे थे, सबसे पहला था जेनेटिक मैनिपुलेशन, उसके बाद था crop production management and the last one is crop protection management. तो क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, तो उसका एक पार्ट है जो आज हमें पढ़ना होगा। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट क्या होता है। भाई देखो, अगर आपको क्रॉप को इंप्रूव करना है तो वो वेज ऐसे होने चाहिए, इको फ्रेंडली वेज होने चाहिए, ठीक है। साथ के साथ जो फार्मर है वो उसके लिए ये वेज क्या होने चाहिए, एक्सेसिबल होने चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आपने इतने हार्ड वेज जनरेट कर दिए कि यार वो फार्मर तक एक्सेस ही नहीं पहुँच पा रही, फार्मर इन वेज को अप्रोच करना चाहिए। तो अब क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट में क्या करेंगे, हमने भैया हाइब्रिडाइजेशन वगैरह कर लिया था, हमने क्रॉप को इंप्रूव भी कर लिया था, बट जब आप ग्रो करवाओगे तब आपको उसका ध्यान भी तो रखना पड़ेगा ना कि उस क्रॉप में न्यूट्रिएंट्स आ रहे नहीं आ रहे, उसे सही से पानी मिल रहा है नहीं मिल रहा, ये सब चीजें हमें ध्यान रखनी पड़ती है, ऑब्वियसली ध्यान रखनी पड़ेगी। अलग-अलग तरीके के आजकल तो क्रॉपिंग पैटर्न्स भी आ गए, दो क्रॉप एक साथ उग-, उगाई जा रही है, है ना। तो वही सब चीजें हमें इसमें डिस्कस करनी है। तो सबसे पहला हमारा जो क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट है उसका सबसे पहला टॉपिक है Nutrient Management। क्रॉप में न्यूट्रिएंट कहाँ से आते हैं, कौन-कौन से होते हैं और हम कैसे उन्हें प्रोवाइड करवाते हैं, ये पढ़ेंगे इसमें। फिर आता है हमारा इरिगेशन। इरिगेशन में क्या होगा, इरिगेशन में हमें ये बताना है कि, अ, वाटर कैसे सप्लाई होता है प्लांट्स को, किस तरीके के प्लांट्स को कितना वाटर चाहिए, एंड लास्टली इरिगेशन के टाइप्स की, इरिगेशन भी अलग-अलग टाइप्स का होता है क्या, अलग-अलग तरीके से हम वाटर सप्लाई करते हैं क्या। And in the cropping pattern हम डिफरेंट टाइप्स के क्रॉपिंग पैटर्न को डिस्कस करेंगे। तो इस लेक्चर के लिए हम देखते हैं Nutrient Management को, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट विद इट। और पहला जो हमारा टॉपिक है वही है Nutrient Management। देखो अब plants are the mineral, uh, plants nutrient are the minerals needed by plants for their growth. देखो हम सबको पता है अगर हमें ग्रो करना है, ह्यूमंस को ग्रो करना है या एनिमल्स को ग्रो करना है, तो हमें न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है जो हमें फूड से मिलते हैं। बट प्लांट कहाँ से न्यूट्रिएंट लेते हैं, मेनली ये बात है। एलिमेंट्स या मिनरल्स की अगर हम बात करें तो प्लांट्स कहाँ से मिल, प्लांट्स को कहाँ से मिलते हैं। तो for their growth and development and maintenance, plant absorb large amount of elements from soil besides water and air. Out of 40 elements present in pra-, uh, plant ash, only 16 are essential. देखो हमें ये दे रखा है कि जो प्लांट्स है उन्हें न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं, एयर, वाटर और सॉइल से मिलते हैं। भाई वाटर हम सप्लाई करेंगे प्लांट्स को, उसमें से भी कुछ न्यूट्रिएंट्स मिल जाएँगे, एयर से भी वो कुछ न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एंड लास्टली सॉइल से तो न्यूट्रिएंट्स को, अ, न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते ही हैं, ठीक है। अब बात ये आती है कि यार देखो न्यूट्रिएंट्स कितने होते हैं, कितने चाहिए, क्या करेंगे। तो आउट ऑफ 40 एलिमेंट्स अगर आप प्लांट की ऐश लो, मतलब वो पत्ता लो आप, अगर वो पत्ता ड्राई हो गया, वो ड्राई पत्ते में से देखो आप उस प्लांट की ऐश में अगर हम रिसर्च करें तो हमें 40 एलिमेंट्स अराउंड मिलते हैं। और इन 40 एलिमेंट्स के लिए अगर बात करें कि प्लांट की ग्रोथ के लिए कितने एसेंशियल है, तो only 16 elements are essential for plant growth. मतलब यही 16 एलिमेंट्स हैं जो कि प्लांट को ग्रो करने में अच्छे से हेल्प करते हैं। कौन से हैं? Carbon, iron, hydrogen, manganese, oxygen, boron, nitrogen, zinc, phosphorus, copper, potassium, molybdenum, magnesium, chlorine, sulphur and calcium. ये कुछ एलिमेंट्स हैं, ये कुछ मिनरल्स हैं जो कि सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, एयर में प्रेजेंट होते हैं, वाटर में प्रेजेंट होते हैं, और प्लांट्स इन्हें एब्जॉर्ब करके क्या करते हैं, अपनी ग्रोथ करते हैं। ठीक है, अब सोर्सेज ऑफ प्लांट न्यूट्रिएंट, ये देखना है कि प्लांट कौन से न्यूट्रिएंट किस सोर्स से ऑब्टेन करता है। तो सबसे पहला सोर्स हमारे पास क्या है, सॉइल है। सॉइल से प्लांट को नाइट्रोजन मिल जाता है, फास्फोरस मिल जाता है, पोटेशियम मिल जाता है, calcium, magnesium, sulphur, iron, manganese, boron, zinc, copper, molybdenum and chlorine. ये सब जो न्यूट्रिएंट्स है वो प्लांट को किससे मिल रहे हैं, सॉइल से मिल रहे हैं। ठीक है, लास्टली फिर, नॉट लास्टली, फिर एयर की बात करें तो एयर से कार्बन भी मिल जाता है एंड ऑक्सीजन भी मिल जाता है प्लांट को। ठीक है, हाइड्रोजन कहाँ से मिलता है भाई, वाटर से हाइड्रोजन मिलता है। वाटर का फॉर्मूला ही क्या होता है, H2O। तो ये हाइड्रोजन जो है वो प्लांट को किससे मिल जाता है, वाटर से मिल जाता है। Then on the basis of requirement, भाई रिक्वायर कुछ कुछ क्या होता है भाई, हम भी अगर न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, हम भी मिनरल्स लेते हैं या न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, तो हमने, हमने भी उन्हें दो कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा है। एक मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हमें ज्यादा रिक्वायरमेंट में चाहिए और दूसरे माइक्रो न्यूट्रिएंट जो हमें कम रिक्वायरमेंट है। अब इसी तरीके से जो प्लांट्स है वो भी जो न्यूट्रिएंट्स लेते हैं ना, वो भी दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है, मैक्रो न्यूट्रिएंट एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट। अब इसमें यह है कि है ना, आउट ऑफ 16 एलिमेंट्स जितने 16 एसेंशियल एलिमेंट्स थे, कितने थे एसेंशियल एलिमेंट्स, 16 elements. Out of 16 elements जो 13 होते हैं ना वो हमें सॉइल से मिलते हैं। और ये 13 न्यूट्रिएंट्स में हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा है, first is macro and second one is micro. तो which elements comes under the macro nutrients देख लेते हैं। नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया एंड सल्फर हो गया। ये जो है ये हमारे किस कैटेगरी में आ जाते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। ठीक है, उसके बाद अच्छा इसमें कार्बन भी होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में कौन आ जाते हैं, iron, manganese, copper, zinc, boron, molybdenum and chlorine. तो ये कुछ एलिमेंट्स हैं, ये कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि प्लांट की ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। कुछ माइक्रो होते हैं और कुछ मैक्रो होते हैं। ठीक है, ये नॉर्मल सी चीज थी, प्लांट को न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की, that is कि हम प्लांट को अपनी तरफ से न्यूट्रिएंट कैसे दे सकते हैं। देखो, आप अगर सॉइल ग्रो करते हो, सॉइल सॉरी, आप अगर प्लांट को ग्रो करते हो या क्रॉप को ग्रो करते हो, तो आपको किसकी रिक्वायरमेंट होती है? न्यूट्रिएंट देने की रिक्वायरमेंट होती है उस प्लांट को। आपने देखा होगा, खाद का नाम सुना होगा, फर्टिलाइजर्स का नाम सुना होगा, तो वही सब हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ वेज होते हैं जिसके थ्रू हम प्लांट को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। That the first way is manure. अब मैन्योर क्या होता है? जो खाद होती है ना, खाद को ही मैन्योर बोलते हैं। बनता किस बनता किससे है ये? Manures are organic materials such as cow dung, plant residue, dead leaves, agricultural waste, crop residue, etc. Partially decomposed through action of microbes which are added to soil, increase its fertility and productivity of crops. Simple सी बात है, मैन्योर्स क्या होते हैं? मैन्योर्स है ना, आप कह सकते हो खाद जो कि किससे बनता है? काउडंग यानी गाय का गोबर या आ, और प्लांट रेजिड्यू। प्लांट रेजिड्यू क्या है भाई? जो प्लांट के वेस्ट है, प्लांट का जो वेस्ट बच रहा है, that is the plant residue. Agricultural waste, आपने कोई क्रॉप ग्रो करी, ठीक है, उसका जो काम का पार्ट था, जो आपका यूटिलाइजिंग पार्ट था, वो आपने ले लिया और बचा हुआ पार्ट आपने वहीं छोड़ दिया, वो भी आगे जाके क्या होगा, डिकम्पोज हो जाएगा और उसके भी न्यूट्रिएंट्स प्लांट्स सॉइल में आ जाएंगे। लीव्स, प्लांट की जो लीव्स हैं वो जब सॉइल में जाएंगी, डिकम्पोज होंगी, वो न्यूट्रिएंट्स रिटर्न कर देंगी सॉइल को। तो यही कुछ चीजें होती है जिनसे हमारे क्या बनते हैं, मैन्योर्स होते हैं। अब मैन्योर्स होते हैं बिल्कुल ऑर्गेनिक, इसमें कोई भी केमिकल्स नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि यार ये तो वेस्ट मटेरियल से बन रहे हैं और डिकम्पोज होकर बन रहे हैं। ऑर्गेनिक वेस्ट जब डिकम्पोज होता है तो दैट विल मेक मैन्योर। और कौन करेगा डिकम्पोज? माइक्रोब्स यानी कि बैक्टीरिया उसे डिकम्पोज कर देंगे। मैन्योर का फायदा क्या है? फर्टिलिटी प्रोवाइड कराता है सॉइल को, सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देता है। एडवांटेजेस देखें तो एनरिच सॉइल विद न्यूट्रिएंट्स, भाई सबसे पहली बात ये, ये सॉइल में क्या कर देगा, न्यूट्रिएंट्स को एनरिच कर देगा, न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट बढ़ा देगा। Provide soil with lot of organic matter, humus. Humus अगर आपको पता हो तो डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म को क्या हम बोलते हैं, ह्यूमस बोलते हैं, ठीक है। सॉइल में जब वो मिक्स हो जाते हैं तो दे आर कॉल्ड ह्यूमस, और ह्यूमस का अमाउंट बढ़ा देगा, ह्यूमस का अमाउंट बढ़ाएगा तो सॉइल क्या हो जाएगी, सॉइल अपने आप में होल्ड होने लग जाएगी। देखो अगर बिखरी बिखरी सॉइल रहेगी और उसमें कुछ ह्यूमस जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर जाएगा, तो सॉइल स्ट्रक्चर होल्ड करेगी। उस वजह से क्या होगा, सॉइल का टेक्सचर भी थोड़ा सा इंप्रूव होगा, स्मूथ टेक्सचर हो जाएगा, थोड़ा सा गीला टेक्सचर हो जाएगा। साथ के साथ वाटर रिटेंशन कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। इसका मतलब ये है कि सॉइल की जो है ना, वाटर को होल्ड करने की कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। भाई देखो, एक तरफ है सैंडी सॉइल, सैंडी सॉइल में अगर आप वाटर डालोगे तो वो पोर्स के थ्रू होता हुआ, उसमें स्पेसेस के थ्रू होता हुआ जल्दी से पास आउट हो जाएगा। बट एक तरफ क्ले सॉइल हुई, क्ले सॉइल की वाटर रिटेंशन कैपेसिटी क्या है, ज्यादा, तो आप उसमें वाटर डालोगे तो वो वाटर को होल्ड करके रख सकती है। तो यही करता है मैन्योर, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी बढ़ा देता है। Addition of manure to soil reduces soil erosion. देखो अगर आपके पास बिखरी हुई मिट्टी रहेगी, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी नहीं रहेगी, तो बारिश आते ही वो सॉइल क्या हो सकती है, सीधी बह सकती है। बट अगर वो सॉइल होल्ड है, बिहोल्ड हो रखी है एक दूसरे से, उसमें ज्यादा स्पेसिस नहीं है, तो वाटर को रिटेन कर सकती है, और इसका मतलब वो सॉइल इरोजन को भी क्या करेगी, प्रिवेंट करेगी।
फिर कॉस्टलेस, मैन्योर सस्ते आते हैं, गाय का गोबर आपको कितना महँगा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो मैन्योर्स क्या आते हैं, सस्ते आते हैं, घर पे भी बना सकते हैं। Lastly organic matter added to soil provide nutrient to soil friendly bacterials and microbes. जो आप ऑर्गेनिक मैटर देते हो सॉइल को, वो सॉइल की फर्टिलिटी को तो बढ़ा ही रहा है, साथ के साथ जो अर्थवॉर्म्स है उनको भी बेनिफिट कर रहा है, साथ के साथ जो बैक्टीरियाज है, सॉइल, क्या कह सकते हैं, क्रॉप फ्रेंडली बैक्टीरियाज है, उनकी भी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये तो कुछ मैन्योर्स के फायदों की बात हो गई। नुकसान क्या है? बल्कि विद लो न्यूट्रिएंट्स, जो मैन्योर्स है ना उनमें न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट इन कंपैरिजन टू कि वो कितने ज्यादा अमाउंट में दे रहे हो वो कम होता है। मतलब आप इतना सारा अगर मैन्योर दे रहे हो तो इतने से ही न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, तो बल्कि होते हैं, भारी होते हैं, बट न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट कैसा रहता है उनमें, कम। न्यूट्रिएंट स्पेसिफिक भी नहीं होते वो। इसका मतलब है ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट पर्टिकुलर अमाउंट में या फिक्स्ड अमाउंट में प्रेजेंट है, कुछ न्यूट्रिएंट्स कभी ज्यादा हो जाएँगे, कुछ न्यूट्रिएंट्स कभी कम हो जाएँगे, तो they are not nutrient specific. Then the nutrients of manures are release slowly. जो मैन्योर के न्यूट्रिएंट्स हैं वो क्या होते हैं, थोड़े से कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो उन्हें सिंपल फॉर्म में रिलीज होने में टाइम लगता है। Being bulky their storage and transportation becomes difficult. Storage और ट्रांसपोर्टेशन इनका डिफिकल्ट होता है। Manures are not nutrient specific, ये मैंने बता दिया, न्यूट्रिएंट स्पेसिफिक नहीं होते हैं मैन्योर्स। और एक और चीज, जो मैन्योर्स होते हैं वो इजीली एब्जॉर्बेबल भी नहीं होते। क्यों? क्योंकि मैन्योर्स कैसे एब्जॉर्ब करेंगे, क्योंकि वो बल्कि फॉर्म में होते हैं, डायरेक्टली, अ, डिसॉल्व फॉर्म में तो होते नहीं है, पानी में वाटर, अ, डिसॉल्व फॉर्म में नहीं होंगे, तो वो बल्कि फॉर्म में होंगे, और बल्कि फॉर्म में होने की वजह से क्या होगा, वो इजीली एब्जॉर्बेबल भी नहीं होंगे। इसके बाद बात करते हैं फर्टिलाइजर्स की। तो जैसे मैन्योर हमारे पास नेचुरल थे, बिल्कुल ऑर्गेनिक थे, फर्टिलाइजर्स इनऑर्गेनिक केमिकल्स होते हैं, केमिकल्स की मदद से फर्टिलाइजर्स को इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज में प्रिपेयर करते हैं। They contain essential plants nutrient like nitrogen, phosphorus and potassium. But इनका फायदा यह है कि ये बिल्कुल एसेंशियल प्लांट्स न्यूट्रिएंट जो कि क्या है, नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम, उन्हें कंटेन करते हैं और एक फिक्स्ड क्वांटिटी में कंटेन करते हैं, जिससे प्लांट की ग्रोथ पे बहुत ज्यादा असर पड़ता है, प्लांट बहुत रैपिड ग्रो करता है। एडवांटेजेस क्या है फर्टिलाइजर्स के, वाटर सॉल्यूबल है तो इजीली एब्जॉर्बेबल होते हैं, न्यूट्रिएंट का अमाउंट इसमें स्पेसिफिक होता है, मतलब न्यूट्रिएंट फिक्स्ड अमाउंट में इसमें प्रेजेंट होते हैं, आपको जितना पीछे लेबल पे दिया जाएगा उतने ही इसमें न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और हाई अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, भाई वहाँ क्या था मैन्योर में, इतना मैन्योर पर इतने कम न्यूट्रिएंट्स, इसमें क्या होगा, न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट भी क्या होगा, ज्यादा होगा और फिक्स्ड होगा। लिमिटेशन क्या है, महँगे आते हैं, fertilisers cost more than manures, क्योंकि फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज में प्रिपेयर कर रहे हैं इंडस्ट्री वाले, तो क्या क्या चीजें जोड़ते हैं, टैक्स वगैरह सब जुड़ता है, महँगे आते हैं। दूसरा कॉजेस पोल्यूशन। अब क्या होगा, अगर आपने सॉइल में ये फर्टिलाइजर को स्प्रे करा तो जो particular अमाउंट का, कुछ अमाउंट का न्यूट्रिएंट्स है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, कुछ अमाउंट न्यूट्रिएंट्स के कम हो जाएँगे, तो इम्बैलेंस हो जाएगा न्यूट्रिएंट का। और अगर न्यूट्रिएंट का इम्बैलेंस हो जाएगा तो सॉइल पॉल्यूशन हो सकता है। अगर यही फर्टिलाइजर, अ, रेन से वॉश आउट होके सॉइल में से कहाँ गए, वाटर में गए, तो वाटर का पॉल्यूशन होगा, है ना। तो अलग-अलग तरीके का पॉल्यूशन भी कॉज करता है, कैन हार्म नेचुरल इकोसिस्टम। आप अगर मैन्योर्स दे रहे हो तब तो अर्थवॉर्म या फिर उसके अंदर जो भी अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म या ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, एनिमल्स प्रेजेंट है सॉइल में, उन्हें कोई हार्म नहीं होगा। बट आप फर्टिलाइजर्स दे रहे हो तो फर्टिलाइजर्स तो क्या होते हैं, हार्मफुल केमिकल्स जो कि प्लांट की ग्रोथ को तो प्रमोट कर रहे हैं बट और चीजों में नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो ये हार्मफुल केमिकल्स क्या करेंगे, जो सॉइल के अंदर का इकोसिस्टम है या अर्थवॉर्म्स हो गए या दूसरे इंसेक्ट्स हो गए, उन सबको किल कर सकते हैं, ठीक है। अब यूट्रोफिकेशन एक टर्म आती है, इंपॉर्टेंट टर्म है, पूछ ली जाती है। तो क्या होता है eutrophication? The process in which a water body becomes overly enriched with nutrients which results in excessive growth of algae and other phytoplanktons. This algae grows quickly and die, and during its decomposition, algae results in depletion of oxygen which can cause death of fishes and other aquatic animals. बहुत बड़ी डेफिनेशन हो गई, बहुत कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन हो गई, सिंपल करते हैं इसे। देखो, जब भी क्या होता है, ये फर्टिलाइजर्स हो गए या अदर केमिकल्स हो गए जो कि इंडस्ट्रीज से क्या होते हैं, रिलीज होते हैं। अगर इंडस्ट्री से वो केमिकल्स वाटर बॉडीज में रिलीज हो रहे हैं, whether it is ocean, whether it is lake, whether it is river, उनमें अगर इंडस्ट्रीज से, फैक्ट्री से केमिकल रिलीज हो रहे हैं तो वहाँ पर केमिकल्स का अमाउंट या केमिकल्स में क्या होते हैं, मेनली न्यूट्रिएंट्स ही तो होते हैं। केमिकल्स क्या कंटेन कर रहा है, जैसे बताया था नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, तो यही न्यूट्रिएंट्स और केमिकल्स में भी होंगे। और जब मेनली नाइट्रोजन और फास्फोरस जैसे न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट, अ, इंडस्ट्रीज से निकल के वाटर बॉडीज में इंक्रीज हो जाता है तो वो न्यूट्रिएंट्स क्या करते हैं, वाटर बॉडीज में प्रेजेंट एल्गे और अदर फाइटोप्लैंक्टन्स, फाइटोप्लैंक्टन्स मतलब माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स, ठीक है। तो एल्गे और अदर फाइटोप्लैंक्टन्स की, अ, एक्सेसिव ग्रोथ करवा देता है। क्यों? क्योंकि देखो, अगर एक वाटर बॉडी है, फॉर एन एग्जांपल, अगर ये एक वाटर बॉडी है और इसमें ये एल्गे प्रेजेंट है, ठीक है। अब एल्गे प्रेजेंट है, क्या हुआ, इंडस्ट्री से वेस्ट निकला, ये नाइट्रोजन मिल गया वाटर बॉडी में, ये फास्फोरस भी आ गया वाटर बॉडी में, वाटर बॉडी में न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट क्या हो गया, एक्सेस हो गया। तो ये जो एल्गे थी ना, इसे ये न्यूट्रिएंट्स मिल गए, तो अब क्या करेगी ये, एक्सेसिव ग्रोथ करेगी और वाटर बॉडी में एल्गे का अमाउंट बढ़ जाएगा, एल्गल ब्लूम हो जाएगा, ठीक है। वाटर बॉडी में एल्गे का अमाउंट बढ़ गया, इससे क्या होगा, एल्गे बहुत ही रैपिड ग्रोथ करेगी, बहुत जल्दी बड़ी हो जाएगी और बिल्कुल जल्दी बड़ी होने के बाद मर भी जाएगी। और जब वो मरेगी तो उसका डिकम्पोजिशन होगा। भाई एल्गे अगर ग्रो करी और मर गई तो उसका क्या होगा, डिकम्पोजिशन होगा। और ड्यूरिंग डिकम्पोजिशन रिएक्शन बैक्टीरियाज जो प्रेजेंट होते हैं वाटर में, वो एल्गे को डिकम्पोज करते टाइम क्या करेंगे, ऑक्सीजन का यूज करेंगे। और जब बैक्टीरिया डिकम्पोजिशन में ऑक्सीजन का यूज करेंगे तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का अमाउंट क्या होता जाएगा, वाटर से कम होता जाएगा। और जब वाटर से ऑक्सीजन का अमाउंट कम होगा तो वाटर में रहने वाली जो फिशेज हैं, जो अदर एक्वेटिक एनिमल्स हैं, उन्हें क्या नहीं मिलेगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और उनकी क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। तो दैट इज यूट्रोफिकेशन। न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट वाटर बॉडी में इंक्रीज हो गया ड्यू टू केमिकल्स, उसकी वजह से एल्गे या फाइटोप्लैंक्टन्स क्या हो गए, एक्सेस में ग्रोथ कर दे, और जब वो मरेंगे तो during decomposition reaction of bacteria क्या होगा, ऑक्सीजन का डिप्लीशन होगा, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का, और फिशेस और एक्वेटिक एनिमल्स क्या हो सकते हैं, हार्म हो सकते हैं। फिर बायोफर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, अब देखो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पता है, microscopic organisms, bacteria, fungi, algae, है ना। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, जब सॉइल में न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट इंक्रीज कर देंगे, हाँ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी सॉइल में न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट इंक्रीज करते हैं। आपने अगर एट्थ क्लास में पढ़ा होगा नाइट्रोजन साइकिल तो आपको पता होगा बहुत अलग-अलग तरीके के बैक्टीरियाज और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि नाइट्रोजन को रिप्लेनिश करने में सॉइल में हेल्प करते हैं। तो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो कुछ ना कुछ केमिकल रिएक्शंस की वजह से सॉइल में न्यूट्रिएंट्स के अमाउंट को बढ़ा देते हैं, सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देते हैं, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स के अमाउंट को इंक्रीज कर देते हैं, तो उन्हें ही हम क्या बोलते हैं, बायो फर्टिलाइजर्स। बायो का मतलब ही क्या होता है, लिविंग। तो ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी कि ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कुछ। लेग्यूम, लेग्यूमिनस प्लांट, हमारे दालों वगैरह के प्लांट के रूट नोड्यूल्स में क्या होता है, एक बैक्टीरिया दैट इज राइजोबियम जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है, नाइट्रोजन को वापस से फिक्स कर देगा सॉइल में। Free living bacteria, free living का मतलब क्या है, ये कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं होता, ये सॉइल में फ्री लिविंग है, सॉइल में आ, किसी भी चीज से अटैच नहीं है, आ, बस सॉइल में ऐसे ही आ, पड़ा हुआ है, फ्री लिविंग है। तो उसका एग्जाम्पल है एजेटोबैक्टर। एंड लास्टली साइनोबैक्टीरिया यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गे, जिसके एग्जांपल है एनाबीना एंड नॉस्टॉक, ये भी नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम कर रहे थे। तो आपने क्या देखा कि ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो नाइट्रोजन को फिक्स करेंगे या फिर अदर किसी भी न्यूट्रिएंट को फिक्स करेंगे और सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट का अमाउंट इंक्रीज कर देंगे, वो क्या होंगे, बायो फर्टिलाइजर। कंडीशन ये है कि वो लिविंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है। नाउ आज का लास्ट टॉपिक Nutrient Management का, दैट इज ऑर्गेनिक फार्मिंग। अब organic farming is, uh, organic farming is the system in which chemical fertilizers, herbicides or pesticides are minimally used or not used at all. Instead of manures and recycled farm waste and biofertilizers are used in the place of chemical fertilizers. सीधा सा मतलब ये है, आपको ऑर्गेनिक फार्मिंग करनी है तो आप फर्टिलाइजर्स का या किसी भी तरीके के केमिकल्स का यूज नहीं करेंगे, और अगर कर भी रहे हैं तो बहुत ही ज्यादा कम अमाउंट में करेंगे। ऐसी फार्मिंग अगर जिसमें आप बिना केमिकल्स के किसी भी प्लांट को ग्रो करवाते हैं, किसी भी क्रॉप को ग्रो करवाते हैं, तो that is called organic farming.
अब फर्टिलाइजर्स वगैरह यूज नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, तो हम मैन्योर्स यूज कर सकते हैं, जो हमारा फार्म वेस्ट है, जो ऑर्गेनिक वेस्ट है, उसे यूज कर सकते हैं न्यूट्रिएंट्स रिप्लेनिश करने के लिए। साथ के साथ बायो फर्टिलाइजर्स तो हमारे पास है ही, ठीक है। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग के फायदे क्या हैं? सबसे पहले natural ecosystem is not disturbed, organic farming is in harmony with the natural ecosystem. Soil में रहने वाले जो ऑर्गेनिजम्स हैं, अर्थवॉर्म, इंसेक्ट्स, बैक्टीरिया और भी जो अदर ऑर्गेनिजम्स हैं, उन्हें कोई भी हार्म नहीं होता, वो बिल्कुल सेफ रहते हैं। क्यों? क्योंकि हम उन्हें कोई भी केमिकल्स नहीं दे रहे हैं, हम बिल्कुल नेचुरल चीजें ही दे रहे हैं। सॉइल की फर्टिलिटी प्रिजर्व रहती है, न्यूट्रिएंट्स का अमाउंट क्या नहीं होता, ऊपर नीचे नहीं होता। सॉइल की फर्टिलिटी बिल्कुल मेंटेन रहती है, सॉइल की फर्टिलिटी बैलेंस्ड रहती है, न्यूट्रिएंट्स बैलेंस्ड अमाउंट में रहते हैं। Harmful effects of chemicals on living organisms are avoided, ठीक है, यही बताया मैंने। जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे केमिकल्स का हार्मफुल इफेक्ट था, कौन से लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो सॉइल में रह रहे थे, उन पे कोई भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं होगा। एंड अगर आप केमिकल्स का यूज कर ही नहीं रहे तो एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन और सॉइल पॉल्यूशन होगा ही नहीं। कैसे हो रहा था मैंने बताया था, जब केमिकल ज्यादा ही हो जाएंगे सॉइल में तो सॉइल पॉल्यूशन, और फिर वो केमिकल वॉश्ड ऑफ होके अगर रिवर में चल गए बारिश के बाद तो वाटर पॉल्यूशन, है ना। तो यही पॉल्यूशन है जो भी नहीं होगा अगर आप केमिकल्स को यूज ही नहीं कर रहे हो तो। और इसका एक एडवांटेज, सबसे मेन एडवांटेज क्या है, हमें chemical free crop, chemical free vegetables, chemical free other products हमें मिलते हैं, जो कि हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है, बहुत ही अच्छे हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अ, इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में, अ, नेक्स्ट थिंग डिस्कस करेंगे, that was irrigation. Thank you so much.